नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज हम जन्म तिथि से ये निकालना जानेंगे कि जन्म तिथि की सहायता से आप किस प्रकार से ये जान सकते हैं कि आपकी सरकारी नौकरी होगी या फिर व्यवसाय करना होगा, विभाग कब होगा, अन्य चीज़ें भी इससे निकाली जा सकती है। आइए शुरू करते हैं। जन्म तिथि, आपको सर्वप्रथम अपनी जन्म तिथि लेना है। आप इस पर थोड़ा ध्यान दें और कैलकुलेशन करें, बिल्कुल सटीक निर्णय इससे आप निकाल सकते हैं। तो आपको सबसे पहले अपनी जन्मतिथि इस प्रकार से लिख देना है। मान लीजिए किसी की जन्मतिथि है एक पाँच उन्नीस सौ अट्ठासी, तो सबसे पहले उसका हम मूलांक निकालेंगे। मूलांक कौन सा होता है? जिस दिन मान लीजिए आपकी एक तारीख को आपका जन्म हुआ है तो मूलांक एक हुआ। अगर किसी व्यक्ति का जन्म दस दस मान लीजिए बारह तारीख को होता है, अगर किसी व्यक्ति का बारह तारीख को जन्म होगा तो वन प्लस टू ये बराबर थ्री, ये उसका मूलांक होगा। तो समझ गए मूलांक कैसे निकालना है हमें। अब मूलांक के बाद हम भाग्यांक निकालना जानेंगे। तो भाग्यांक निकालने के लिए कुल अंक को आपस में ऐड करते हैं। जैसे एक था तो एक यहाँ लिख दिए, पाँच है तो पाँच लिख दिए, उन्नीस अट्ठासी, सबको आपस में हम जोड़ देते हैं। जब जोड़ते हैं तो ये थर्टी टू आता है। थर्टी टू को फिर से हम जो इसको डबल डिजिट में नहीं लेना है, ये डबल डिजिट है, इसमें हमें नहीं रखना है। इसको जब भी रखना है हमको सिंगल डिजिट में रखना है। तो सिंगल डिजिट के लिए तीन और दो को पुनः हमने आपस में जोड़ दिया, अब ये आ गया पाँच। ये देखिए, ये भाग्यांक हमें प्राप्त हो गया, ये हमें मूलांक प्राप्त हो गया। अब दो अंक हमें प्राप्त हो चुके हैं। इसमें किस प्रकार से भरा जाता है इस पर हम बात करेंगे। साथ में ये देखिए, ये, ये ग्रिड है, इस ग्रिड से सब कुछ पता चलता है। इसमें राहु है, मंगल है, बुध है, पाँच नंबर एक नंबर में सूर्य है। इससे हम इसकी भी हम बात करेंगे। अब सबसे पहले कुल अंक को हमें लिख लेना है। कुल अंक में एक नंबर पे हमें ये एक लिख लेना है, ये एक कुल अंक को हम यहाँ लिख लेते हैं, एक है ये, कोमा दीजिए। उसके बाद दूसरा अंक हम भाग्यांक को लिखेंगे पाँच। तीसरा अंक है इसमें एक, कुल अंक एक दो और यहाँ जितना अंक है उसको हमको लिख लेना है, एक पाँच वन नाइन आठ आठ। इस बात को फिर से देख लें, ये एक तो ये एक यहाँ से लिए हमने, ये पाँच हमने यहाँ लिया, और ये फिर यहाँ से इस इस सारे डिजिट को हमने यहाँ से लिया है। अब कुल अंक मेरे, अब इसको हम भरना सीखेंगे, इसको भरना कैसे है। ये अब भरना अब है कि जिसमें देखिए एक सर्वप्रथम एक इसमें हम कहाँ है, इस बॉक्स में, इस बॉक्स में एक है मेरे पास में, एक यहाँ सूर्य का स्थान है एक के लिए। तो एक कितने बार आया है, एक दो तीन, एक हमारा तीन बार आया है, एक दो तीन, ये हमने तीन बार इसमें एक फिल कर दिया।
अगर इसको हम सही तरीके से सही सही भर लेंगे तो बहुत कुछ ये रिजल्ट यहाँ पर डिक्लेयर कर देगा। दूसरा है कि पाँच इसमें दो बार आया, पाँच का स्थान बुध का जब इस ग्रिड में देखते हैं तो ये बीच में है। बुध बुध व्यवसाय को दिखलाता है, ध्यान दे, यहीं से सब कुछ पता चलता है। बुध जो आपके व्यापार करने की कला, आपके अंदर की एनर्जी और अस्थाई कार को कारोबार को दिखलाता है, अस्थाई चीज़ों को। तो यहाँ पर पाँच दो बार आया है, तो यहाँ पर आप दो बार पाँच साल प्रथम लिख लीजिएगा इस प्रकार से। पाँच लिख लिया हमने। उसके बाद इसमें नौ आया है और आठ आया है, तो नौ इसमें कहाँ है? जब नौ देखते हैं, नौ मंगल को निरूपित करता है, ये प्रसिद्धि को दिलाता है। तो नौ दो बार है, तो आप इसमें दो बार इस प्रकार से नौ लिख लीजिए, नाइन दो बार लिख लिया। अब अब नहीं, नौ एक बार आया है, सॉरी, जब एक बार आया तो इसको हमको एक बार ही लिखना है। अब उसके बाद आठ दो बार आया, तो आठ को आठ के जगह आठ शनि, शनि जो है धन को भी दिखलाता है, आपके जो है कार्य क्षेत्र को भी दिखलाता है, कर्म को दिखलाता है ये शनि। ये आठ दो बार आया है, ये हमने आठ यहाँ और यहाँ दो बार आठ को लिख लिया। अब ये एक प्रकार से ये ग्रिड को हमने फिल कर दिया है। इसमें है कि बहुत सारे डिजिट अनुपस्थित है, ये देख लीजिए अनुपस्थित है बहुत सारे डिजिट। ये अनुपस्थित डिजिट क्या कहते हैं इसमें अब देखा जाए तो इसमें कुल जो है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ घर होते हैं इसमें। देख लीजिए एक दो तीन चार, कुल नौ घर है। नौ घर में जब हमने देखा तो इसमें अनुपस्थित घरों की संख्या बहुत है। तो जो भी चीज़ आपके अंक में से जो भी ग्रह अनुपस्थित हो जाते हैं या अंक, तो उन चीज़ों की जीवन में कमी पाई जाती है, इस बात पे ध्यान देना है कि अब ये तो अनुपस्थित हो गया। अब है कि इसमें जो निरूपित करना है हमें, तो इसमें नौकरी कारक जो ग्रह होते हैं जो सरकारी सेवा के लिए, देख लीजिए सूर्य, ये आपस में मित्र ग्रह भी है, चंद्र, गुरु, मंगल, इसके अंक एक हैं, इसके दो हैं, इसके तीन हैं, इसके नौ हैं। इस अंक पर थोड़ा सा ध्यान दें। अब आपके जो इस ग्रिड में जब हमने इसको फिल कर लिया तो इस ग्रिड में संख्या एक जो है एक दो तीन बार आया है और तीन ये सूर्य निरूपित करता है। सूर्य जो है सरकारी सेवा को दिखलाता है, सरकार द्वारा धन लाभ को दिखलाता है। तो यहाँ पर ये हो गई कि सरकारी सेवा पाने की संभावना अब इस, इस date of birth में बढ़ जाती है कि सरकारी सेवा में जाने की संभावना इसमें बहुत अधिक बढ़ जाती है। इसमें चंद्र, गुरु और मंगल, मंगल भी है तो मंगल के लिए देखिए नाइन है यहाँ, तो ये भी सरकारी सेवा के लिए जाने के लिए ये देखिए ये बढ़ गया। कर्म को दिखलाता है शनि, तो ये भी दिखला रहा कर्म में है, पाँच है, पाँच ये दिखलाता है बुध अस्थाई काम को, तो व्यवसाय की भी संभावनाओं को ये दिखलाता है। इसमें कुछ चीज़ें जो अनुपस्थित रह जाती है उन चीज़ों की जीवन में कमी हो जाती है। इसमें देखने वाली बात यह है कि ग्रिड आपका किस प्रकार से बन रहा है, ये अधूरा है या पूरा है। ये ग्रिड में बहुत कुछ अधूरा रह गया है। अगर ग्रिड में आपके अंकों की संख्या अगर इस प्रकार से इसमें एक ही मतलब ये जो है एक ही कॉलम इसमें फिल हुआ है, इसमें तीनों डिजिट एक दो तीन, एक ही कॉलम फिल हुआ है। इसमें अन्य कॉलम जो है खाली रह गए, ये भी खाली रह गए, ये भी खाली रह गए, क्रॉस करते हैं तो ये भी खाली है और ये भी खाली है। तो इसको जिन जातक का ये कॉलम, मतलब ये कॉलम ऊपर से नीचे मान लीजिए ये कॉलम पूरा भर गया पूरा, तो ये उनकी दृढ़ इच्छा शक्ति को दिखलाता है। मतलब कार्य करने में दृढ़ता, दृढ़ इच्छा शक्ति, इन सब चीज़ों को दिखलाता है। अगर ये कॉलम किसी का पूरा भर जाता है तो आगे बढ़ने की क्षमता, उसकी ऊर्जा, इन चीज़ों चीज़ों को दिखलाता है। अगर ये कॉलम भर जाता है तो ये दिखलाता है कि अपने विचार को कार्य में परिवर्तन करने की क्षमता को दिखलाता है। तो इस प्रकार इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, अन्य चीज़ें भी इससे हम निकाल के देख सकते हैं। इसकी चर्चा हम अगले अंक में करेंगे। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।